हेलो दोस्तों सुवागत है अब सभी का प्रीमिक्स T-158 में 158 डेज रहे हैं प्रिलिम्स के लिए और आज का दिन है Economy and Current Affairs के लिए ये कुछ टॉपिक्स है जिन पर हम बात करेंगे आज टोटल अपने प्रिमिक्स में and जो प्रिलिम्स पर चाहते हैं dedicated एक focus करना सभी लोग साथ चले हुएं साथ जुडे हुएं हमारे कौन सा प्रोग्रम है प्रीपार प्रीपार विद प्रिपेर सुभा सुभा आपको targets मिलने शुरू हो चुके हैं उसमें day 0, day 1, day 2 आज day 2 था तो day 2 के target से gradually आप भी realize करेंगे targets होड़ा achievable है doable है let's just let's just keep moving along all right दोसों तो यह है हमारा जो आज का premix dedicated to economy and current affairs चलिए आए करते हैं शुरूआत all right दोसों तो आज का पहला सवाल यह सवाल based है on IIP बहुत बार यह सवाल पूछा जाता है आपको जो UPSC prelims में even की in fact इसके बारे में बात करते हैं अपने means में भी और means से याद आया कि हमारे बहुत important हमारा एक बात चल रहा है भी शुरू होने वाला है it is for interview तो interview के regarding जो लोग हैं वो उनके लिए हम एक separate पूरा एक program सा चलाने वाले हैं और एक important कुछ panel members बुलाने वाले हैं तो जो prelims वाले लोग हैं उनके लिए बहुत important है कि next year वो भी इस जगा पर हो और अपने आपको motivated रखिए ठीक है तो क्योंकि gradual एक-एक stage करके वहाँ पहुँचना है तो पहुँचना है यह सोच लीजिए तो that's it तो कुछ महनत करने पड़ेगी कुछ process से गुजरना पड़ेगा तो उसी का part है हमारा prelims भी आए तो IIP के बार में बताइए मुझे बहले कि पहला यह ministry of industries द्वारा release किया जात है दूसरा यह IIP इंडेक्स दो तरह से classify हो सकता है एक sector wise और एक use based तो आप मुझे बताइए इसमें से कौनसी कौनसी बाते हैं correct क्यों इस पर एक detailed video बनाया है हमने IIP पर जिसमें एक छोटी सी correction भी दी चुरू में डाल दी हमने comments में तो वो please वो videos भी आप साथ साथ देखते रही है जो आपको बताता रहता हूं देखने के लिए और दोस्तों इसका answer बताइए इसका right answer is सिरफ two सही है ministry of industries नहीं निकालता CSO निकालता है CSO अलग किसी ministry के अंडर है that is again a different story लेकिन यह CSO द्वारा release किया जाता है दो ही तरह से classification होती है sector wise use based पूरा एक यह detailed video है quick revision series economy आप simply sleepy classes IIP करके search कीजेगा आपको सबसे पहला वीडियो मिलेगा यह आप उसको click कीजिए तो आराम से उसको वीडियो को देखिए उसमें छोटा सा एक data की mistake है तो वो हमने नीचे comment में डाल दिया उसको आप भी अपने notes में ठीक कर लीजेगा तो चलिए next question चलते है it is about MVI macro economic vulnerability index GDP growth rate तो इसमें से बताइए कि it includes ठीके इसमें क्या-क्या शामिल है आप चाहें तो यहाँ पर measure की जगा आप चाहें तो word includes भी लिख सकते हैं कि it includes कि इसमें क्या-क्या शामिल है 1-2-3 only 1 and 4 only 2-3-4 या फिर सभी के सभी शामिल है MVI में तो MVI एक important indicator है economies के लिए तो इसमें क्या क्या है शामिल दोस्तों लिखिए comment बताइए मुझे इसका answer and right answer is इसका सिरफ 1-2-3 क्योंकि यह vulnerability check कर रहा कि कितनी economy vulnerable है अगर हम बड़े level पर देखें macro level पर देखें तो उसमें सारे के सारे वो वाली चीज़ें आएंगी जो की economy को vulnerable बनाती है या फिर economy को इस तरह से जो precarious बना देती है कि economy जो बाहर के shocks वगारा internal shocks जो जहलने में थोड़ी ना कामयाब या फिर असक्षम हो जाती है जैसे deficit current account का fiscal deficit and inflation जो GDP growth rate है यह तो अच्छी चीज़ है न तो आप कहिने कि imagine कर सकते है कि vulnerability क्या है जो बुरी चीज़ें है यह जो घाटें इंफलेशन महंगाई बहुत अच्छी चीज नहीं है न ज्यादा महंगाई तो इसे लिए जितना यह CAD, FD बढ़ता है, inflation बढ़ता है हमारा MVI बढ़ता रहता है तो GDP growth rate से तो राधर हमें फायदा होगा अच्छा होगा अगर जो चीज़ बाकी जो तीनों चीज़े है वो negative है GDP growth rate थोड़ा positive सी चीज़ है थोड़ा आप imagine कीज़े न इस तरह से तो याद करना आसान हो जाएगा और इसका मैं आपको use बताता हूँ कि इसका use क्या है ये जो countries को compare करने में help करता है कि क्यों सी country कितना solid है कितना मजबूत है इसकी economy उसके धरोहर है ये जो economic जो अगर हम foundations दे deficit दोनों ही काफी ज्यादा हाई थे and inflation भी इंडिया की 2013 बहुत हाई थी तो fragile 5 इंडिया भी fragile 5 से बाहर है तो क्योंकि थोड़ा सा है जो हमारे macro economic indicator थोड़े better है अभी all right CAD की दिक्कत, FD की दिक्कत है definitely लेकिन थोड़ी सी relatively अभी बाकी 5 countries में से देखें तो हमारी थोड़ी better हा ब्राजील, इंडिया, इंडोनेशिया, साउस अफरिका, टर्की ये शामिल थे all right दोस्तों तो next question it is about NAMA 11 group आपने मुझे बताना है NAMA 11 किस context में use किया जाता है ये MTCR से जुड़ा हुआ है या International Energy Agency या World Economic Forum या World Trade Organization तो इन में से किस के साथ NAMA 11 जुड़ा है अगर आपने हमारे जो बुक पढ़ते हैं तो आपको तब भी ये सवाल आता होगा तो ये news में भी रहता है तो लेकिन still ऐसे कुछ static और current का mixture वर एक चीज है तो दोस्तों का right answer, right answer is WTO, WTO में एक separate तरहां का एक हमारे पास जैसे दोहा round हुआ था negotiations का जहां पर बहुत सा चीज़े नेगोशेट क है उसको देखिए, बहुत सारे लोगों ने हमें बताया कि वो उससे जाधा detailed वीडियो, WTO का उन्होंने नहीं देखा भी तक, तो मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आप देख लीजिए, और किसी ने देख लिए अगर आपने नहीं देखा है तो relative advantage है उसके पास, आप यह advantage लीजिए, ठीक है, तो NAMA, non-agricultural market access, ठीक है जो ऐसी चीज़ों का access, जैसे developing countries हैं, वो कहीं, जो developing countries चाहती हैं कि developed countries, हाना जो developing, मैं लिखके बताता हूँ, developing countries चाहती हैं कि उनको developed countries में, जो developed हो चुकी है, अमीर countries हैं, उनमें access मिले उनकी market का, ताकि यह developing countries यहाँ पर अप market का access चाहते हैं, वो developed countries में, तो इसी को लेकि negotiations थी, कि इनको developing countries को कोई रोक टोक ना हो, export करने की, जितना भी non-agricultural समान हो, वो developed को यह बेच पाएं, बिना किसी रोक टोक के, और flexibilities हो developing country के पास, और balance भी रहे, क्योंकि बहुत सारी इसी चीज़े हैं, जो कि अभी developing country, developed को नह बनाना, developed countries पर, कि इनको market access मिले, ताकि जो tariffs बगारा हैं, जो यह सभी कुछ eliminate की जा सकें, exportable goods पर, तो ताकि developing countries के फाइदे की बात हो, तो इसे सभी एकठे होकर चाहते हैं, दिबाब बनाना, और क्योंकि वो कहते हैं, कि जो नामा प्रड़क्ट्स हैं, वो धुनिया के, जि भी UPSC ने पूछा, दोहा के बारे में, जो 2015 यह 16 के में इसमें आया था, आप देख सकते हैं, तो important चीज़े हैं, WTO को lecture से थोड़ा धंक से सुनियेगा, बहुत important lecture है, और दोसों, next question है, आपने मुझे बताना है, आज news में था TIR convention के बारे में, एक convention है, आप यह देख सकते ह गई, और इंडिया इसका भी member नहीं है, तो आज news में था यह particular context में आपको बताऊंगा, क्यों context में था, तो पहले मुझे बता, यह कौन सा answer है, यहाँ पर correct, TIR convention पर भी हमने last year pre के पहले एक वीडियो बनाया था, pre में सवाल नहीं आया, लेकिन आ सकता है, important है, तो दोस्तों इसका right answer, right answer is, यहाँ पर none of these, यह WTO के, यहाँ पर नहीं है, आप मुझे बताएं comments में, आप Wikipedia पढ़ेंगे, जब TIR का पो शुरू के ही कुछ paragraph मिल दाएगा, कि किसके शरन में यह किया गया था, and इंडिया इसका member है, इंडिया last year इसका member बना, तो इसलिए important थी, and यहाँ प important चीज़ें हैं, दोनों ही discuss किया हैं इस वीडियो में, बहुत जल्दी जल्दी खतम हो जाता वीडियो, तो एक बड़ उसको समझ लीजिए, कि TIR कि थू चाहते किया है, चाबाहार port, चाबाहार port को हम चाहते हैं, TIR का, वहाँ पे एक hub बनाना, ताकि हम जो अपना बहुत स किस से तालुकात रखता है, money laundering से, environmental issues, electoral reforms या police reforms, बहुत ही standard UPSC type सवाल, means में से सवाल पूछे जाते हैं, आपको IP को hello case पूछ लेते हैं, केशिप नंदा भारती case पूछ लेते हैं, तो MC Mehta case तो legendary historic case है हमारे देश का, तो मुझे बताईए, ये case किस से तालुकात रखता है, जी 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 वटा फट वटा ये comments में, and दोस्तों इसका right answer is environmental issues, आज ही आपने शाय सुना होगा EPCA के बारे में, हाणा EPCA का context है, तो EPCA एक Supreme Court ने एक body बनाई थी, जहाँ पर जिसके तहत जो NCR हमारा region है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा जब pollution हो गया, तो उसको monitor करने के लि एक इनका जो corridor है, जो जहाँ पर ताज ट्रपीजियम में क्या हुआ था, वहाँ पर आसपास ताज महल के आसपास बहुत सरी factories थी, जिसके करणा ताज महल को नुकसान पहुंच रहा था, तो इन्होंने case लड़ा, and वहाँ पर factories बंद करवाई, उसके बाद चलता ही जा रहा चेंज एजेंट बना रहे हैं, court के थुरू, तो IP को है लोग, केशन रंद भारती, MC महता, ये कुछ हमारे देश के legendary cases हैं, इंदरा सहनी, तो आपको पता होना चाहिए, MC महता के बारे में, जो लोग लेट जिनोंने शुरूर किया है, बहुत recently भी पढ़ा ही में, तो उनको पता होता cases के बारे में, gradually हम उनको चाहते हैं कि ये cases भी वो explore करें, कि MC महता cases कौन से कौन से हैं, ठीक है, तो इनके बारे बारे जानी हैं आप, environmental issue से जुड़े हुआ हैं ये, अगला सवाल करते हैं, and it is in context of IPv4, जो मुझे बताई है, internet protocol v4, जो version 4 है, उसकी context में कौन से statement true है क्योंकि अभी snooping वगारा, ये वो, कि चकर चल रहे हैं अभी, कि सरकार ने agencies को allow किये, कि आप हमारे computers में भी देख सकते हैं, etc., तो IPv4 भी news में है, तो इसी तरह से सवाल बनते हैं, जो थोड़ा सा second layer पर जाकर, तो IPv4 के context में कौन सी, यहां पर statement true है, पहला, ये 32 bit addresses यूज क this bit वाला, एक dynamic addresses यूज करता है कि नहीं करता है, क्या ये बात सही है, और क्या ये easy करता है, difficult करता है, agencies के लिए काम, तो आपको ये देखना है, तो बताइए मुझे यहां पर statements, कौन सी, कौन सी सही है, तो three only नहीं, ये both है, यहां पर please सही कर लीजेगा, कि one only, two only, both, या फिर इसको जो हमारा channel होता है, ये है none of these, ठीक है दोस्तों, तो one, two, both, none, तो यहां पर कौन सी option रहेगी, यहां पर सही, तो बताइए इसका answer दोस्तों, and इसका right answer, इसका right answer है, सिरफ one ही correct है, यहां पर one only is the right answer, और ये dynamic addresses हैं, कि जब आपकी agency अगर आपको track कर रही होगी, तो IPv4 के कारण क्या होता है, कि आपका address बहुत dynamic रहता है, कि जो आपका IP address है, वो बहुत जल्दी-जल्दी change होता रहता है, तो agencies आपको locate नहीं कर सकती, it makes it very difficult for the agencies to track you, तो इसी रहे सरकार नईने loss देकर आ रही है, कि आपको अगर कोई ऐसे terrorist activity कोई कर रहा हो, उसका computer के थूरू उस तो यहाँ पर क्या होता है, यह agencies के लिए थोड़ी जिन्दगी मुश्किल हो जाती है, track करना location जो इसको use कर रहा है, computer को, और यहाँ पर इसी लिए law enforcement agency वगारा है, वो चाहती है कि थोड़ा उनको intercept करने की power मिले, ताकि वो ढूंड बाए, जैसे अभी, जैसे जियो वगारा जो companies है, इनों तो IPv6 system तक लागू कर दिये, और इसे computer की location बहुत ही exactly यहाँ पर हम देख सकते हैं, और उसके बाद यह देखा जाए, तो fourth version था IPv4, और यहाँ पर यह देखें, तो यह 32 bit processes यूज़ करता है, 2 की power 32 addresses यह generate कर सकता है, तो उसमें कुछ addresses तो private network बर है, और बाकी कुछ जो बाकी agencies use कर सकती है, जो different तरह से, जो अपना, जो internet provide करती है, उनके पास भी यह separate एक ऐसा IP address हो सकता है, जो specific fixed रहता है, all right दोस्तों, तो यह थोड़ी से information थी, क्योंकि अभी snooping वगरा को लेके बहुत चल रहा है, IP के बार में आप और भी पढ़ सकते हैं, तो हमारा The Edge, The Edge movie में एक वो dialogue है, जब वो बहुत भी भ्यंकर situation में होते हैं, और वहाँ पर उनको लगता है, कोई escape नहीं है, लेकिन वो बात याद करते हैं, कि किसी इनसान की, कि उसने ऐसा किया था, तो लेकिन वहाँ पर जो बैठे होते हैं, वो कहते हैं, कि हम नहीं कर सकते हैं, तो उनमें से कोई एक इनसान बोलता है, if one man can do it, another can do it too, कि एक इनसान अगर ये life में कोई चीज़ कर सकता है, तो दूसरा भी कर सकता है, तो ये बात हमेशा याद रखनी है, UPSC aspirants के लिए तो बहुत जरूरी है, जब वो देखते हैं, कि इतने लाख लोगों ने form भरा, पता न वो एक इनसान कर सकता है, तो इनमें से भी कोई भी कर सकता है, अगर वो अपनी पूरे करतव्य, निष्ठा, something, something से काम करें, तो बल्कुल देखो, focus होके काम करने है, dedicated होके काम करने है, रोज-रोज काम करने है, जिस तरह मतब simple सी बात है, कि जिस तरह रोज नहाना पड़ता तो आगे कुछ और पड़ना है, और आज के जैसे अभी आपके भी शुरू हो गए है, प्री के टागेट्स, तो इस तरह रोज की जंग है, तो हरोज की जंग जीतनी जरूरी भी है, छोटी-छोटी-छोटी-छोटी-छोटी जंग जीते रहोगे, तो बड़ी जो battle, जो डिडी नोटिस बताया जाता है, डिडी नोटिस पूरा का पूरा explain किया जा रहा है शाम को, कि किस तरहां से आज कि यह अकबार में क्या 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 आप information निकाल सकते थे, बहुत जा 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 रहा है, जो की काफी जरूरी भी है बच्चों के लिए, अगर उनको पूरा total solution प्र and then 6 बजे mentorship का वीडियो, अगर आप mains पर focus करना चाहते हैं and pre-cure, शाम को रात को अभी pre-mix आप देख रहे हैं, तो बस दिन चर्या बिलकुल बंदी हुई है, महनत करते रहे हैं, दिन बर 2 गंटे sleeping classes and बाकी 10 गंटे अपनी बढ़ाई, तो 8 से 10 गंटे बढ़ाई करने को नहीं नहीं लोग जुड़ता जा रहे हैं, हमारी बात भी हो जाती है, हमारा phone number भी आपके पार सब available है and किसी भी तरहां से अगर आपको कोई दिक्कत अगर आती है, तो वैसे mail कर दीजे, लेकिन हाँ अगर लगता है कि mail में resolve नहीं हो पा रहा, तो आप definitely, आपना you can always call, ठीक आप